स्टाफ सिलेक्शन कमीशन एसएससी की ओर से नया और इम्पोर्टेंट नोटिस आ गया है और यह जो नोटिस हुआ सीपीओ एग्जाम 2022 को लेकर के है। तो आप लोगों को मैं यहाँ पे जानकारी को बताता हूँ। तो जितने भी कैंडिडेट्स थे जो कि सब इंस्पेक्टर इन दिल्ली पुलिस और सीएपीएफएस एग्जामिनेशन 2022 का लिखे थे, उनका अपलोड कर दिया गया है फाइनल आंसर की को और साथ साथ में क्वेश्चन पेपर को। तो यहीं पर ये जानकारी दी गई है। तो आगे देखते हैं कि इसमें क्या है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, Staff Selection Commission declared the result of the sub inspector in Delhi Police and CAPFS examination 2022 PAPER 1 on 27/12/2022, यानी कि 27/12/2022 को इसका जो है डिक्लेयर कर दिया गया था रिजल्ट को, जो सीपीओ एग्जाम हुआ 2022 वाला उसी को। इसके बाद है कि in order to ensure greater transparency in the examination system and in the interest of candidates, it has been decided to upload the final answer key along with question paper on website of the commission on 6/1/2023। तो यहाँ पे जो है एग्जाम का ट्रांसपेरेंसी को दिखाते हुए यहाँ पे डिक्लेयर किया गया है और साथ साथ में कैंडिडेट्स लोग का भी इंटरेस्ट था, तो इसी को देखते हुए कमीशन जो है वो फाइनल आंसर की को और साथ साथ में क्वेश्चन पेपर को यहाँ पे आज के दिन में यानी कि 6 जनवरी 2023 को यहाँ पे अपलोड कर दिया गया है। तो ये कमीशन की ओर से बताया गया है। साथ ही साथ यहाँ पर आप लोग फिर से देख सकते हैं कि the candidates may take a print out of their respective question paper along with the final answer key by using the link given below. This facility will be available for the candidates from 6/1/2023 to 21/1/2023। तो ये जो है आप लोगों अपना जो है लिंक यहाँ पे नीचे दिया गया वहीं पर डाल करके सारा चीज़ को देख सकते हैं। और ये जो फैसिलिटी रहेगा वो अवेलेबल रहेगा आपका 6 जनवरी से लेकर के 21 जनवरी तक ये रहेगा फैसिलिटी। तो आप लोगों को जो है नीचे में लिंक मिल जाएगा, तो वहीं लिंक पे जा करके आप लोगों को देख लेना है जो भी चीज़ें हैं। उसके बाद है कि the candidates may take a print out of their respective response sheets as the same will not be available after the above specific time limit. तो ये जो है आप लोग अपना जो है RESPONSE SHEET का प्रिंट आउट भी ले सकते हैं। और ये जो डेट दिया गया है आपका 6 जनवरी से लेकर के 21 जनवरी, इसी के बीच में आप लोग ये देख सकते हैं। उसके अलावा जो है बाद में आप लोगों को नहीं दिखने मिलेगा, तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है। और डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दिया गया है, तो आप लोग वहाँ से भी डायरेक्ट देख सकते हैं। तो आप लोगों को जो है ये चीज़ें ध्यान में रखनी है कि स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की ओर से जो सीपीओ एग्जाम हुआ था 2022, उसमें जो PAPER 1 हुआ उसी को लेकर के यहाँ पे फाइनल आंसर की को जारी कर दिया गया है। और जो इंपॉर्टेंट डेट है वो आज के दिन से ही है, यानी कि 6 जनवरी से लेकर के 21 जनवरी तक में ये आप लोग फैसिलिटी है, तो आप लोग देख सकते हैं।